हेलो दोस्तों, मेरा नाम है आकाश और स्वागत है आप सबका Pabbly Hindi में। सो, आज की हमारी इस वीडियो में हम एक Instant File Delivery System बनाना सीखेंगे। एक ऐसा सिस्टम जिससे जैसे ही हमें एक नया फॉर्म सबमिशन रिसीव होगा तो हम ऑटोमेटिकली इंस्टेंटली एकदम तुरंत ही उस फॉर्म सबमिट करने वाले यूजर के ईमेल पे एक फाइल हमारे गूगल ड्राइव से शेयर कर देंगे। सो, यहाँ पे जिस automation की मैं बात कर रहा हूँ उसमें मैं दो एप्लीकेशंस का यूज किया है। हमारा पहला एप्लीकेशन है Pabbly Form Builder, जो कि एक ऑनलाइन फॉर्म बिल्डिंग एप्लीकेशन है। सो यहाँ पे इस वीडियो में मैंने Pabbly Form Builder का यूज किया है, लेकिन आप बेसिकली चाहे तो किसी भी online form building, lead generation या फिर सब्सक्रिप्शन जो सॉफ्टवेयर है, जो फॉर्म बिल्डिंग एप्लीकेशन है, उसका यूज कर सकते हैं, जैसे कि Typeform, Jotform, Elementor form, HubSpot का फॉर्म, क्वेश्चन स्काउट फॉर्म या किसी और ऑनलाइन फॉर्म को। तो जैसे ही मेरे फॉर्म बिल्डिंग एप्लीकेशन में मुझे एक नया फॉर्म सबमिट होता है तो ऑटोमेटिकली उस फॉर्म सबमिट करने वाले यूजर के ईमेल एड्रेस पे मैं अपने गूगल ड्राइव में मौजूद एक फाइल जो है ऑटोमेटिकली शेयर कर देता हूं, वो भी डायरेक्टली मेरी गूगल ड्राइव से। सो, कुछ इस तरीके का automation एक File Delivery System बनाने के लिए हमें Pabbly Form Builder और गूगल ड्राइव इन दोनों को ही एप्लीकेशंस को आपस में इंटीग्रेट करना होगा। लेकिन इन दोनों ही एप्लीकेशंस का आपस में कोई डायरेक्ट कनेक्शन ना होने की वजह से हम कुछ इस तरीके का automation सेटअप नहीं कर पा रहे थे। तो आज की हमारे इस वीडियो में इस प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए और इस पूरे automation को सेटअप करने के लिए हम जिस सॉफ्टवेयर का यूज करेंगे उसका नाम है Pabbly Connect. Pabbly Connect basically एक automation एंड इंटीग्रेशन सॉफ्टवेयर है जिसकी हेल्प से हम Pabbly Form Builder और गूगल ड्राइव इन दोनों ही एप्लीकेशंस को आपस में इंटीग्रेट करेंगे और ये पूरा automation सेटअप करेंगे। साथ ही साथ इस File Delivery System की मैं आपको सबसे खास बात बता दूं कि पहली कि ये पूरा automation सेटअप करना सिर्फ एक वन टाइम प्रोसेस है। आपको सिर्फ एक बार ये automation सेटअप करना है एंड then उसके बाद ये automation अपने आप सक्सेसफुली काम करता रहेगा कि जैसे ही हमारे Pabbly Form Builder या फिर हमारे फॉर्म बिल्डिंग एप्लीकेशन में एक नया फॉर्म सबमिट होगा तो ऑटोमेटिकली हम उस फॉर्म सबमिट करने वाले यूजर की ईमेल पे हमारे गूगल ड्राइव से एक फाइल शेयर कर देंगे। और दूसरी खास बात यह है कि इस automation को सेटअप करने के लिए आपको किसी भी तरीके की कोडिंग स्किल्स या प्रोग्रामिंग नॉलेज का होना जरूरी नहीं है। एक नॉन टेक्निकल यूजर भी इस पूरे automation को बहुत ही इजीली सेटअप कर सकता है। तो चलिए अब हम फाइनली शुरू करते हैं इस automation को सेटअप करने की हमारी प्रोसेस।
तो जैसा कि आप यहाँ देख सकते हैं, ये वो फॉर्म जो मैंने Pabbly Form Builder की हेल्प से क्रिएट किया है और इस फॉर्म को मैंने अपनी वेबसाइट या फिर जो मेरा लैंडिंग पेज है वहाँ पे ऐड कर रखा है। सो, जैसे कि हमारे जो आज का आइडिया जो यूज़ केस है वो ये है कि जब भी कोई यूज़र इस फॉर्म में अपनी डिटेल्स एंटर करके इस फॉर्म को सबमिट करेगा तो ऑटोमेटिकली उस यूज़र के मेंशन किए गए इस फॉर्म में जो वो यूज़र ईमेल एड्रेस मेंशन करेगा उस ईमेल एड्रेस पे जो मेरी ई बुक है उसका जो मौजूद है मेरी गूगल ड्राइव पे, इस ई बुक की एक फाइल एज अ ईमेल उसके साथ शेयर हो जाएगी। सो, यहाँ पे हमें पहले हमारे Pabbly Form Builder में जो फॉर्म सबमिशन का डेटा जो रिस्पॉन्स है उसे Pabbly Connect में कलेक्ट करना होगा एंड then उस डेटा में से उस रिस्पॉन्स में से हम हमारे यूज़र के मेंशन किए गए ईमेल एड्रेस को सेंड करेंगे गूगल ड्राइव को, ताकि हम अपनी गूगल ड्राइव से जो हमारी फाइल है उसे ऑटोमेटिकली उस फॉर्म सबमिट करने वाले यूज़र के साथ शेयर कर सके, उसे सेंड कर सके, वो भी इंस्टेंटली।
सो, सबसे पहले हम Pabbly Form Builder का जो रिस्पॉन्स है, जो डेटा है, उसे Pabbly Connect में कलेक्ट करते हैं। हम आएंगे Pabbly Connect के डैशबोर्ड पे और इस डैशबोर्ड पे हम आए हैं अपने Pabbly अकाउंट में लॉगिन करके। अगर आप भी Pabbly पे अपना फ्री अकाउंट क्रिएट करना चाहते हैं तो आए अपने ब्राउजर में, यहाँ सर्च करें P A B B L Y Pabbly dot com और Pabbly dot com पे आते ही साइन अप फ्री इस बटन पे क्लिक करके महज दो मिनट में आप भी Pabbly पे अपना फ्री अकाउंट क्रिएट कर सकते हैं। सो Pabbly Connect के डैशबोर्ड पे आने के बाद हम यहाँ क्लिक करेंगे क्रिएट वर्कफ्लो पे और देंगे इस वर्कफ्लो को एक नाम। तो एग्जाम्पल के लिए मैं इस वर्कफ्लो का नाम देता हूँ Pabbly Form Builder to Google Drive, Pabbly Form Builder to Google Drive और क्लिक करता हूँ क्रिएट पे। क्रिएट पे क्लिक करते ही यहाँ पे ओपन हो चुका है हमारे पास हमारा वर्कफ्लो और इस वर्कफ्लो में हमें यहाँ दो विंडोज दिखाई देती है, एक है ट्रिगर विंडो, दूसरी है एक्शन विंडो। सो ट्रिगर और एक्शन बेसिकली वो दोनों कॉन्सेप्ट्स है, वो दोनों प्रिंसिपल्स है जिस पे ये पूरा automation काम करता है। जिसमें ट्रिगर कहता है व्हेन दिस हैपन्स, यानी कि जब ऐसा हो, और एक्शन कहता है डू दिस, यानी कि ऐसा करे। सो आज के हमारे इस वीडियो के यूज केस में जब जो हमारा ट्रिगर है वो होगा जब भी हमारे Pabbly Form Builder में एक नया फॉर्म सबमिट हो, हमें एक नया रिस्पॉन्स रिसीव हो, तो ऑटोमेटिकली उस यूज़र के मेंशन किए गए ईमेल एड्रेस पर जो हमारी गूगल ड्राइव में मौजूद फाइल है उस फाइल को शेयर करे, वो भी इंस्टेंटली। सो यहाँ पे हम आते हैं अपने पहले ट्रिगर विंडो की तरफ और चूज ऐप में यहाँ सर्च करते हैं Pabbly Form Builder, Pabbly Form Builder. So यहाँ पे क्योंकि हमें Pabbly Form Builder में जो फॉर्म सबमिशन का डेटा था उसे Google Drive sorry Pabbly Connect में कलेक्ट करना था, इसलिए हमने यहाँ पे ट्रिगर में चूज ऐप में सेलेक्ट किया Pabbly Form Builder. Then ये हमसे पूछ रहा है ट्रिगर इवेंट, तो यहाँ हम सेलेक्ट करेंगे न्यू फॉर्म सबमिशन, क्योंकि हम Pabbly Form Builder से न्यू फॉर्म सबमिशन का जो डेटा है उसे Pabbly Connect में कलेक्ट करना चाहते हैं। तो अपना ट्रिगर इवेंट सेलेक्ट करते ही Pabbly Connect ने दिया हमें एक वेबहुक यूआरएल। अब इस वेबहुक यूआरएल की हेल्प से हम Pabbly Form Builder और Pabbly Connect इन दोनों को ही आपस में कनेक्ट करेंगे। एक कनेक्शन का प्रोसेस हम कैसे करेंगे ये पढ़ते हैं इसके नीचे दिए गए हेल्प टेक्स्ट पे। सो यहाँ लिखा है log in to Pabbly Form Builder account, click on integration menu available at left side in dashboard. So यहाँ पे ये हमें कह रहा है कि हम अपने Pabbly Form Builder account के में लॉगिन करें और वहाँ जाके इन स्टेप्स को फॉलो करें ताकि हम इस वेबहुक यूआरएल की हेल्प से Pabbly Form Builder और Pabbly Connect को आपस में कनेक्ट कर सके। सो चलिए दोस्तों, मैं आपको डायरेक्टली ले चलता हूँ मेरे Pabbly Form Builder account पे और वहाँ चल के आपको बताता हूँ कि कैसे हम इस वेबहुक यूआरएल का यूज़ करेंगे। सो यहाँ पे हम आ चुके हैं मेरे Pabbly Form Builder account के डैशबोर्ड पे और आप यहाँ देख सकते हैं वो सभी फॉर्म्स जो हमने यहाँ क्रिएट किए हैं, जिसमें से आज की जो मैं हमारा एग्जाम्पल है डिजिटल मार्केटिंग के कोर्स की ई बुक का, उसके लिए जो मैंने फॉर्म क्रिएट किया है वो है ये फॉर्म। हम इस फॉर्म के सामने दिए गए थ्री डॉट पे क्लिक करेंगे और क्लिक करेंगे एडिट पे।
सो हमारे पास ये जो फॉर्म है ये एडिट मोड पे यहाँ पे ओपन हो चुका है। इसके बाद इस फॉर्म को ओपन करने के बाद हम यहाँ पे लेफ्ट साइड पे कुछ ऑप्शन दिखाई देते हैं, जिसमें से एक ऑप्शन है इंटीग्रेशंस का। हम यहाँ क्लिक करेंगे इंटीग्रेशंस पे। सो इंटीग्रेशंस पे क्लिक करते ही हमें यहाँ पे कुछ ऑप्शन दिखाई देते हैं, जिसमें से एक ऑप्शन है वेबहुक्स का। हम सिलेक्ट करेंगे वेबहुक्स और क्लिक करेंगे ऐड वेबहुक। ऐड वेबहुक पर क्लिक करते ही यहाँ पे हमारे पास एक डायलॉग बॉक्स ओपन हुआ है, जो हमसे कह रहा है, हमसे हमारी वेबहुक यूआरएल पूछ रहा है। सो, जो वेबहुक यूआरएल दोस्तों हमें Pabbly Connect ने दिया था, हम उस सेम वेबहुक यूआरएल को Pabbly Connect से करेंगे कॉपी एंड then हमारे Pabbly Form Builder पे यहाँ करेंगे इस सेम वेबहुक यूआरएल को पेस्ट और क्लिक करेंगे सेव पे। तो सेव पे क्लिक करते ही हमने successfully Pabbly form form builder में क्रिएट किया गया हमारा फॉर्म और Pabbly Connect, इन दोनों को ही आपस में कनेक्ट कर दिया है। इसके बाद दोस्तों जो फॉर्म हमने क्रिएट किया था, जिस फॉर्म में हमने वेबहुक यूआरएल ऐड किया था डिजिटल मार्केटिंग बुक, तो यहाँ पे जो इस फॉर्म सबमिशन का जो डेटा है इस इंटीग्रेशन के थ्रू, इस कनेक्शन के थ्रू, जैसे ही हमें इस फॉर्म में एक नया फॉर्म सबमिशन रिसीव होगा तो ऑटोमेटिकली उस फॉर्म सबमिशन का जो डेटा है वो हमें यहाँ पे Pabbly Connect पे रिसीव हो जाएगा। सो यहाँ पे इसके बाद हमें एक टेस्ट फॉर्म सबमिशन करना होगा हमारे फॉर्म पे। हम वापस आते हैं Pabbly Connect पे, यहाँ क्लिक करेंगे रिकैप्चर वेबहुक रिस्पॉन्स पे एंड then हम वापस जाते हैं हमारे इस फॉर्म पे जो हमने इंटीग्रेट किया है। तो ये रहा हमारा फॉर्म, ये सेम फॉर्म जिसमें हमने वेबहुक ऐड किया था वो हमारे पास प्रीव्यू मोड पे यहाँ पे ओपन हो चुका है। और यहाँ पे इस फॉर्म पे हम एंटर करते हैं एक यूज़र की डिटेल्स। ओके, सो यहाँ पे मैंने एंटर की है एक यूज़र की डिटेल्स। इस यूज़र का, इस डमी यूज़र का नाम है गैरी मोनरो। साथ ही साथ हमने एंटर किया है इस यूज़र का ईमेल एड्रेस और फ़ोन नंबर। सो यहाँ हम क्लिक करते हैं सबमिट पे। तो सबमिट पे क्लिक करते ही अभी-अभी हमें अपने फॉर्म में Pabbly Form Builder से जो हमने फॉर्म क्रिएट किया था उस फॉर्म में एक नया फॉर्म सबमिशन रिसीव हुआ है। और हम देखेंगे दोस्तों, क्योंकि एक वेबहुक यूआरएल के थ्रू हमने इस फॉर्म को Pabbly Connect के साथ कनेक्ट किया था, तो इस सेम फॉर्म सबमिशन का जो डेटा है वो हमें यहाँ Pabbly Connect में रिसीव हो चुका है। सो यहाँ रिस्पॉन्स रिसीव के नीचे हमें यहाँ पे एक रिस्पॉन्स दिखाई दे रहा है जो कि उस सेम यूजर का है, गैरी मोनरो का, जिसकी डिटेल्स अभी-अभी हमने Pabbly Form Builder में फॉर्म सबमिट करते वक्त एंटर की थी। सो यहाँ पे हमारे पास है same name Gary Monroe, same email address और सेम फोन नंबर। सो जो हमारा लीड है, जो नया सब्सक्राइबर है, जो हमने फॉर्म, हम जिसने हमारा जो फॉर्म है हमने जो हमारी वेबसाइट या कहीं पे अटैच किया था, उस फॉर्म सबमिशन का डेटा, उस सब्सक्राइबर का जो डेटा है वो हमें यहाँ पे रिसीव हो चुका है। अब इस सेम डेटा में हमें रिसीव हुई है उस यूज़र की मेंशन की गई ईमेल एड्रेस। तो इस सेम ईमेल एड्रेस पे जो फाइल हमारे पास गूगल ड्राइव पे मौजूद है, इस सेम फाइल को अब हम शेयर करेंगे। सो, ऐसा करने के लिए हम स्क्रॉल करके नीचे आएंगे हमारी एक्शन विंडो पे और चूज ऐप में यहाँ सर्च करेंगे आज का हमारा दूसरा एप्लीकेशन जो है गूगल ड्राइव।
सो चूज ऐप में हमने सेलेक्ट किया है गूगल ड्राइव, क्योंकि जो फाइल हम शेयर करना चाहते हैं वो मौजूद है हमारी गूगल ड्राइव पे। और चूज ऐप में गूगल ड्राइव सेलेक्ट करने के बाद हमें यहाँ, यहाँ पे ये पूछ रहा है एक्शन इवेंट। तो यहाँ एक्शन इवेंट में हमें कई सारे एक्शन इवेंट्स के ऑप्शन दिखाई देते हैं, जिसमें से हम सिलेक्ट करेंगे शेयर अ फाइल और क्लिक करेंगे कनेक्ट पे। कनेक्ट पे क्लिक करने के बाद हमें यहाँ पे अपना गूगल ड्राइव अकाउंट कनेक्ट करना है। तो यहाँ हम सिलेक्ट करेंगे ऐड न्यू कनेक्शन, क्लिक करेंगे कनेक्ट विद गूगल ड्राइव पे, सिलेक्ट करेंगे अपना Google Drive account and then scroll करके नीचे क्लिक करेंगे कंटिन्यू पे। सो कंटिन्यू पे क्लिक करते ही हमने सक्सेसफुली अपना गूगल ड्राइव अकाउंट भी Pabbly Connect के साथ कनेक्ट कर दिया है। इसके बाद हमें यहाँ कुछ फील्ड्स दिखाई देती है, जिसमें से पहली फील्ड है फाइल आईडी की। सो फाइल आईडी के नीचे इस ड्रॉप डाउन में हम देख सकते हैं उन सभी फाइल्स को जो हमारे गूगल ड्राइव अकाउंट में मौजूद है। और इन सभी फाइल्स में से जिस फाइल को हम इस फॉर्म सबमिट करने वाले यूज़र को शेयर करना चाहते हैं, यानी कि हम चाहते हैं कि जैसे ही हमें इस फॉर्म से एक नया सबमिशन रिसीव हो तो फॉर्म सबमिट करने वाले यूज़र के साथ जो हम अपने डिजिटल मार्केटिंग कोर्स की फाइल शेयर करना चाहते हैं उस फाइल का नाम है my space e book dot P D F. So इस फाइल को हम शेयर करना चाहते हैं तो या फाइल आईडी में हम नीचे ड्रॉप डाउन में से इस फाइल को सेलेक्ट करते हैं। आप यहाँ पे अपने गूगल ड्राइव में मौजूद सभी फाइल्स को देख सकते हैं। और बाय एनी चांसेस अगर आपको इस ड्रॉप डाउन में अपनी फाइल नहीं मिलती है तो आप फाइल आईडी के सामने दी गई इस मैपिंग बटन को टर्न ऑन कर सकते हैं, डिफ़ॉल्ट वैल्यू को क्लियर कर सकते हैं एंड then अपनी गूगल ड्राइव पर जाके जो भी फाइल आप शेयर करना चाहते हैं उस फाइल पे राइट क्लिक करें, क्लिक करें गेट लिंक पे। गेट लिंक पे क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे जो लिंक मिलेगी, जो यूआरएल मिलेगी, इसमें से डी स्लैश के बाद जो ये जो आपका यूआरएल है ये होगा आपका फाइल आईडी। सो यहाँ पे स्लैश व्यू से पहले और डी स्लैश के बाद जो ये आईडी है ये होगी आपकी उस फाइल की आईडी। तो यहाँ से आप सेम इस सेम फाइल आईडी को कर सकते हैं कॉपी और Pabbly Connect में इस फाइल आईडी की जगह पे कर सकते हैं पेस्ट। बाय एनी चांसेस अगर आपको ड्रॉप डाउन में फाइल आईडी नहीं मिलती है तो आप इस प्रोसेस का भी यूज़ कर सकते हैं। सो, क्योंकि हमें यहाँ पे दिखाई दे रही है हमारी फाइल, तो यहाँ पे my e book dot P D F इस फाइल को हम यहाँ पे सेलेक्ट कर लेते हैं। अपनी फाइल सेलेक्ट करने के बाद ये हमसे पूछ रहा है ईमेल, किस यूज़र के साथ इस फाइल को शेयर करना है। सो, हमें जो हमें फॉर्म रिस्पॉन्स रिसीव हुआ है Pabbly Form Builder से, उसमें हमारे यूज़र ने उसका ईमेल एड्रेस मेंशन किया था। तो यहाँ से इस सेम ईमेल एड्रेस को जो है अब हम मैप करेंगे इस ईमेल के फील्ड पे और गूगल ड्राइव को बताएंगे कि फॉर्म सबमिट करने वाले यूज़र का जो भी ईमेल एड्रेस है उस ईमेल एड्रेस पे इस फाइल को शेयर करें। सो ये मैपिंग का जो प्रोसेस है दोस्तों ये काफ़ी सिंपल होगा। यहाँ पे ईमेल एड्रेस के नीचे दी गई इस फील्ड पे हम क्लिक करेंगे और नीचे ड्रॉप डाउन में Pabbly Form Builder से जो रिस्पॉन्स रिसीव हुआ है वहाँ से ही ईमेल को मैप कर देंगे। तो यहाँ पे हमने सक्सेसफुली जो ईमेल एड्रेस फॉर्म सबमिट करते वक्त यूज़र ने एंटर किया था उस सेम ईमेल एड्रेस को हमने यहाँ पे मैप कर दिया है। देन ये हमसे पूछ रहा है रोल, तो रोल के नीचे हमारे पास यहाँ पे तीन ऑप्शन है, कैन व्यू, कैन एडिट और कैन कमेंट। तो यहाँ पे हम इसे रोल को चेंज इसे रहने देते हैं कैन व्यू पे, क्योंकि वो जो यूज़र है वो इस ई बुक को, इस फाइल को जो है डाउनलोड कर सकता है। सो यहाँ पे अपना रोल सेलेक्ट करने के बाद हम क्लिक करेंगे save and send test request पे।
तो save and send test request पे क्लिक करते ही हमें यहाँ पे एक रिस्पॉन्स रिसीव हुआ है जो कि हमें एक पॉजिटिव रिस्पॉन्स दिखाई देता है। ये रिस्पॉन्स हमें बताता है कि जिस यूज़र का हमने ईमेल एड्रेस यहाँ पे मैप किया है, यानी कि बेसिकली जिस यूज़र की डिटेल्स हमने हमारे इस फॉर्म में फॉर्म सबमिट करते वक्त एंटर की थी गैरी मोनरो, उसके मेंशन किए गए इस ईमेल एड्रेस पे हमारे सिलेक्ट की गई फाइल जो है वो ऑटोमेटिकली शेयर हो चुकी है। सो, चलिए दोस्तों, अब हम डायरेक्टली चलते हैं गैरी मोनरो इस यूज़र के मेंशन किए गए इस ईमेल एड्रेस पर और वहाँ चल के देखते हैं कि क्या हमें वहाँ पे कोई नए ईमेल रिसीव होता है इस फाइल के साथ या नहीं। सो, यहाँ हम आते हैं एक बार न्यू टैब में, स्विच करते हैं हमारा गूगल अकाउंट गैरी मोनरो इस यूज़र के अकाउंट पे, जाते हैं इस यूज़र के जीमेल पे। और जी हाँ दोस्तों, जैसा कि आप यहाँ देख सकते हैं वो सेम ईमेल एड्रेस जो हमने Pabbly Form Builder पे फॉर्म सबमिट करते वक्त एंटर किया था, उस सेम ईमेल एड्रेस पे हमारे गूगल ड्राइव पे जो हमने फाइल सेलेक्ट की थी, जो फाइल अपलोड की थी, हमने जो फाइल शेयर करना चाहते थे, वो फाइल एज एन ईमेल यहाँ पे रिसीव हो चुकी है। तो my book dot P D F यहाँ हमारे पास है वो ये सेम फाइल। हम क्लिक करेंगे यहाँ ओपन पे और हम ओपन पे क्लिक करके देखेंगे कि वो सेम फाइल है डिजिटल मार्केटिंग कोर्स की ई बुक है जो मैंने शेयर करी थी, जो मैं अपने फॉर्म सबमिट करने वाले यूजर्स के साथ इस पूरे automation के थ्रू शेयर करना चाहता था। तो यहाँ पे हमने देखा दोस्तों कि इस वीडियो में ये जो पूरा automation हमने सेटअप किया है ये सक्सेसफुली काम कर रहा है, जिसकी हेल्प से हम अपने Pabbly Form Builder में फॉर्म सबमिट करने वाले यूज़र को बेसिकली किसी भी फॉर्म बिल्डर एप्लीकेशन में या फिर जो भी लीड जनरेशन फॉर्म या सब्सक्राइबर क्रिएशन फॉर्म आपने अपनी वेबसाइट पे ऐड किया है, उसमें फॉर्म सबमिट करने वाले यूज़र के मेंशन किए गए ईमेल एड्रेस पर हमारी गूगल ड्राइव में मौजूद जो फाइल है उसे इंस्टेंटली एकदम फॉर्म सबमिट होते ही शेयर कर सकते हैं। सो, क्यों ना इस automation को अब एक बार हम रियल टाइम में टेस्ट करके देख ले। हम वापस आते हैं हमारे फॉर्म पे जो हमने क्रिएट किया है, इसे करते हैं एक बार रिफ्रेश और यहाँ पे एक और नए यूज़र की डिटेल्स एंटर करते हैं और देखते हैं कि क्या उस यूज़र के मेंशन किए गए ईमेल एड्रेस पर ऑटोमेटिकली इस फॉर्म सबमिशन पे इंस्टेंटली एक फाइल डिलीवर होती है या नहीं। ओके, सो इस फॉर्म पे यहाँ मैंने एंटर की है एक यूज़र की डिटेल्स। यहाँ पे इस यूज़र का, इस न्यू लीड का नाम है माइकल कारस। देन हमने एंटर किया इस यूज़र का ईमेल एड्रेस और फ़ोन नंबर। सो यहाँ हम क्लिक करेंगे सबमिट पे। तो सबमिट पे क्लिक करते ही माइकल कारस इस यूज़र की डिटेल्स के साथ हमें हमारा जो फॉर्म था उस पर एक नया फॉर्म सबमिशन रिसीव हुआ है। अब दोस्तों हम चलते हैं माइकल कारस के मेंशन किए गए ईमेल एड्रेस के इनबॉक्स पे और वहाँ चल के देखते हैं कि जो फाइल हमने यहाँ पे सिलेक्ट की थी, जो हमारी ई बुक थी डिजिटल मार्केटिंग की, जो हम इस वीडियो में शेयर कर रहे थे, वो इस फॉर्म के सबमिट होते ही इंस्टेंटली उस यूज़र को शेयर होती है एज एन ईमेल या नहीं। तो हम आते हैं एक न्यू टैब पे, स्विच करते हैं अकाउंट माइकल कारस के अकाउंट पे, जाएंगे जीमेल पे और जी हाँ दोस्तों, जैसा कि आप यहाँ देख सकते हैं अभी अभी माइकल कारस वो सेम यूज़र जिसकी डिटेल्स के साथ हमें यहाँ पे एक फॉर्म सबमिशन रिसीव हुआ था, ऑटोमेटिकली उस यूज़र के मेंशन किए गए ईमेल एड्रेस पे हमने इंस्टेंटली एक फाइल शेयर कर दी है। यानी कि इस वीडियो में ये जो पूरा File Delivery System हमने बताया है, बनाया है दोस्तों कि फॉर्म सबमिट होने पे ही हमारे गूगल ड्राइव से ऑटोमेटिकली एक फाइल शेयर हो जाए, ये पूरा File Delivery System सक्सेसफुली काम कर रहा है।
तो चलिए इस automation को, इस पूरे सिस्टम को हमने सेटअप तो कर लिया है। हम वापस आते हैं Pabbly Connect पे और यहाँ के एक बार देखते हैं कि हमने इस सिस्टम को सेटअप कैसे किया। तो सबसे पहले हम आए Pabbly Connect में और यहाँ से मिले एक वेबहुक यूआरएल की हेल्प से हमने Pabbly Form Builder, यानी कि बेसिकली आप जो भी form building application online use कर रहे हैं उस फॉर्म बिल्डिंग एप्लीकेशन में उस वेबहुक यूआरएल को ऐड किया ताकि उसमें जो फॉर्म सबमिशन हमें रिसीव हो रही है उसका डेटा हम Pabbly Connect में कलेक्ट कर सकें। एंड then जो डेटा हमें Pabbly Connect में रिसीव हुआ था उसमें से ये फॉर्म सबमिट करने वाले यूज़र का जो ईमेल है उस यूज़र को हमने ऐड किया, मैप किया हमारे गूगल ड्राइव की एक्शन विंडो पे, ताकि गूगल ड्राइव का जो एक्शन इवेंट है शेयर फाइल, उसकी हेल्प से जो फाइल हमारे पास गूगल ड्राइव पे मौजूद है उसे हम इस automation के थ्रू ऑटोमेटिकली इंस्टेंटली एकदम तुरंत ही फॉर्म सबमिट करने वाले यूज़र के साथ शेयर कर सकें। तो सिर्फ यही एप्लीकेशंस नहीं दोस्तों, Pabbly Connect की हेल्प से आप मल्टीपल एप्लीकेशंस को एक दूसरे के साथ इंटीग्रेट कर सकते हैं और अपने बिजनेस को ऑटोमेट कर सकते हैं। और हाँ, एक और ज़रूरी बात, इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको एक लिंक मिलेगी जिस पे क्लिक करके आप इस सेम वर्कफ्लो को अपने Pabbly Connect अकाउंट पे क्लोन कर सकते हैं और इस वर्कफ्लो को फ्री में यूज़ कर सकते हैं।
किसी भी तरीके के हेल्प, फीडबैक या क्वेरीज के लिए आप हमारे साथ जुड़ सकते हैं forum dot Pabbly dot com पर। अगर आज का ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और automation और इंटीग्रेशन से रिलेटेड ऐसे ही कुछ ऑसम वीडियोस के लिए Pabbly Hindi को सब्सक्राइब करें और हाँ, बेल आइकन दबाना ना भूलें। सो आज के इस वीडियो के लिए इतना ही दोस्तों, थैंक यू.